इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे एसएसडी और HUD के बीच में ECS T10 का आज के दिन का मैच नंबर पाँच खेला जाएगा। डिटेल में कवर करने वाले भाई वीडियो कंप्लीट देखना, जो प्लेयर इंपॉर्टेंट बताऊंगा वो आपको अपनी टीम में जरूर पिक करने, उनमें से किसी भी प्लेयर को गलती से भी ड्रॉप मत कर देना, क्योंकि एक भी प्लेयर अगर आपने ड्रॉप किया तो भाई हो सकता है एक ही प्लेयर के पीछे आपकी पूरी टीम भी खराब हो जाए और शायद आप लोग यहाँ पे विनिंग जोन के अंदर भी ना पाओ। तो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर बताऊंगा आपको जरूर टीम में पिक करके चलने, कौन आपको बैटिंग में ऊपर प्रमोट होता हुआ दिखेगा, किसके यहाँ पे दो ओवर कंप्लीट करवाए जा सकते हैं, वो सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में मिलेगी। तो कंप्लीट वीडियो देखना, बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लेना। सभी टी टेन मैचेस में आपके लिए कवर कर रहा हूँ तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, क्योंकि जैसे ही वीडियो अपलोड होगी आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा और किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आए, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, because आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ये हमारा Telegram Channel है, अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया भाई आप लोग बहुत कुछ मिस करने वाले हो, क्योंकि टॉस के बाद में कोई भी अपडेट होगी फाइनल टीम में अगर हम लोग कोई भी चेंज करेंगे ना लास्ट मोमेंट, और जो ग्रैंड लीग की टीम्स रहेगी वो आपको टॉस होने के बाद Telegram Channel पर मिलेगी। comment सेक्शन में और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर आपको Telegram Channel का लिंक मिलेगा। फटाफट जाइए भाई Telegram Channel के साथ में जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ से बात करते हैं दोस्तों मैच के बारे में, तो जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर बताऊंगा ना उनके ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। सबसे पहले विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में बात करें, आपको दो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगी, आइजुआ की और भाई एच कोरंगा की, ठीक है। आइजुआ जो कि आपको HUD के साइड से ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं, ये ध्यान में रखना, काफ़ी तगड़ी फॉर्म में है। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे और क्लियर कर दूँ, देखो जब मैं ये वीडियो कवर कर रहा हूँ भाई उस टाइम पे एसएसडी की जो टीम है वो अपना एक मैच खेल रही है और जो HUD की टीम है ना वो जस्ट इस वीडियो के बाद में एक मैच और खेलेगी, ठीक है। तो उनमें कौन से प्लेयर कैसा परफॉर्मेंस करेंगे भाई वो आपको देखो खुद से देखना पड़ेगा, क्योंकि टी टेन मैचेस ना लगातार एक से डेढ़ घंटे के अंतराल पर खेले जाते हैं, ठीक है। और मैच खत्म होने के बाद में फिर भाई देखो वीडियो कवर करने का टाइम तो बचता ही नहीं है, ठीक है। तो एक एक मैच जो पिछला ये दोनों टीम्स खेलेगी उनके जो स्टैट्स रहेंगे या फिर जो स्कोर कार्ड रहेगा वो एक बार आप लोग खुद से चेक कर लेना। मैं आपको उन मैचेस से पीछे वाले जो चीज़ें हैं या फिर जो स्टैट्स है वो बता देता हूँ। तो आइजुआक जो है पिछले दो मैच में तेरह रन की पारी एक मैच में, सॉरी यहाँ पे सोलह रन की पारी एक मैच में और एक मैच में 93 की पारी खेली। काफ़ी तगड़े प्लेयर है, ओपन करने वाले प्लेयर है, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट तो ये रहेगा क्योंकि दस ओवर का मैच है, ओपनर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट जरूर बनेंगे, ठीक है। उसके बाद में एच कोरंगा, दो मैच में इस बंदे ने तगड़ी फॉर्म दिखाई है भाई, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा आपको नीचे दिखेगा, हो सकता है ये आपको सेकंड या फिर थर्ड डाउन पे बैटिंग करता हुआ दिखे। अभी के लिए ज़्यादा जो सेफ ऑप्शन है वो मेरे हिसाब से यहाँ पे आइजुआक आपके लिए बनेंगे। लेना चाहो कोरंगा को, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। फॉर्म बता दूं, दो मैच में इन्होंने एक में से तेरह रन की पारी खेली थी और एक मैच में यहाँ पे जो है सॉरी एक मैच में बत्तीस रन की पारी और एक मैच में पैंतीस रन की पारी इन्होंने खेली थी, ठीक है। तो ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट है, लेना चाहो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बैटिंग डिपार्टमेंट के अंदर आओगे, यहाँ से आपको एक प्लेयर दिखेगा जिसका नाम रहेगा भाई वाई खान, ठीक है। अब ये प्लेयर इतना टैलेंटेड है कि एक मैच में इस बंदे ने ना पांच विकेट लिए थे, लेकिन टीम ने अगले मैच में इसको ड्रॉप कर दिया था, तो वो चीज़ ध्यान में रखो। तो अब मुझे समझ नहीं आता ये टी टेन वाले भाई करते क्या है। अब देखो एक गेंदबाज मैक्सिमम दो ओवर की गेंदबाजी कर सकता है। अब दो ओवर में भी बंदे ने पांच विकेट निकाल लिए, तो आप लोग खुद समझ जाओ भाई टी टेन वालों का कुछ भी भरोसा नहीं है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैं उनके बारे में बता दूं। अब ये देखो लास्ट मैच प्लेयर खेला नहीं, अब इस वीडियो से जस्ट बाद में एचयूडी की टीम जो अपना एक मैच खेलेगी ना उसमें देख लेंगे भाई ये प्लेयर खेलता है या फिर नहीं खेलता, या फिर इस मैच में खेलेगा या नहीं खेलेगा। उसके बाद जो अपडेट होगी वो आपको मैं टॉस के बाद टेलीग्राम पे दे दूंगा। अभी के लिए इनको हम लोग जो है टीम से थोड़ा सा अवॉइड करके चलेंगे। वो जो चाहिए आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं पहले वो सुन लो। बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ, आपको थर्ड या फिर फोर्थ डाउन यानी कि तीन या चार विकेट गिरने के बाद बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। बट हो सकता है इस मैच में टीम ऊपर भी बैटिंग में प्रमोट कर दे, उसकी भी पॉसिबिलिटीज रहेंगी, क्योंकि टी टेन है भाई कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि एक मैच में सत्रह रन करे प्लस गेंदबाजी में विकेट मिला नहीं, अपने दो ओवर कंप्लीट करे थे, ठीक है। एक मैच में ग्यारह रन करे थे बैटिंग में, दो विकेट गेंदबाजी मिले थे, बट उस मैच में इन्होंने सिर्फ एक ओवर की गेंदबाजी करी थी। अब इनका गेंदबाजी का भी हंड्रेड परसेंट तो श्योर मैं हूं नहीं कि भाई करें, क्योंकि देखो इनके पास में बहुत सारे विकल्प होते हैं, कम से कम सात से आठ बॉलिंग विकल्प होते हैं और मैच तो सारा ही भाई दस ओवर का है। अब सारे गेंदबाज भी मिलकर एक एक ओवर करेंगे ना तो सात से आठ ओवर तो वैसे ही बन जाएंगे बॉस, मतलब फिर क्या होगा कि किसी ना किसी ओवर तो जरूर कटोंगे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। बाकी बैटिंग से इंपॉर्टेंट है, गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, शायद एक ही ओवर करना है और उसी में अगर एक दो विकेट ले जाए तो काम बन जाएगा। उसके बाद में यू चौधरी जो कि ओपनिंग करेंगे ले सकते हो, फिलहाल उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं तो थोड़ा सा इनको अवॉइड करेंगे। उसके बाद में नीचे आओगे यहाँ से जो है एन विजय सिंह की ऑप्शन बचेगी। एक मैच में एसएसडी की टीम ने इनको ऊपर बैटिंग करवाई थी, लेकिन उस मैच में ये बंदा बिल्कुल फ्लॉप गया था, ठीक है। गेंदबाजी भी करवाई थी बट वहां पे भी इनको विकेट्स नहीं मिले। उसके बाद आओगे दोस्तों यहाँ पे ऑलराउंडर डिपार्टमेंट में, यहाँ आपको काफ़ी तगड़े प्लेयर मिलने वाले हैं। सबसे पहले टी जुआक, एस अहमद, एस अली सैयद, सारे के सारे पिक कर लो भाई आंख बंद करके, क्योंकि ये वो प्लेयर है जिनको टीम से ड्रॉप करना मेरे हिसाब से इस मैच की सबसे बड़ी गलती आपसे हो सकती है, ठीक है। तो ये जो प्लेयर है भैया सारे के सारे आपको अपनी टीम में जरूर पिक करने हैं। अभी इनका बैटिंग ऑर्डर मैं एक बार आपको बता दूं, टी जुआक का देखो कंफर्म कुछ भी नहीं है कहाँ बैटिंग करेंगे, हो सकता है ओपन करने भी आ जाए, वन डाउन पे भी खेल ले भाई, सेकंड डाउन भी बैटिंग करने आ सकते हैं, ठीक है, कुछ नहीं कह सकते। लेकिन जो लास्ट मैच इन्होंने खेला था उसके अंदर बता दूं इन्होंने भैया थर्ड डाउन पे बैटिंग करी थी, चार रन करे थे प्लस गेंदबाजी में एक विकेट लिया था, ठीक है। लेकिन करंट जो फॉर्म देखोगे वो काफ़ी बढ़िया, दो ओवर भी ये अपने कंप्लीट कर सकते हैं, वो ध्यान रखना, क्योंकि करे भी है स्टार्टिंग के मैचेज में। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ड्रॉप करने का तो चांस बनता ही नहीं है, एक ओवर करे दो ओवर करे घंटा फर्क नहीं पड़ता, टीम में आपको जरूर लेके चलना है, ठीक है। दो ओवर करेंगे तो भी प्लस पॉइंट है, एक भी करेंगे तो भी प्लस पॉइंट है, लेकिन टीम से ड्रॉप मत करना, सबसे बड़ी वो चीज़ है। उसके बाद में एस अहमद रहेंगे, ठीक है। इनकी अगर मैं बैटिंग की बात करूँ, ये आपको शायद वन डाउन खेलते हुए दिख सकते हैं। एक मैच में जीरो विकेट इन्होंने लिए थे, बाकी पचास रन की पारी ऑलरेडी एक मैच में खेल के जा चुके हैं, तो काफ़ी तगड़ी फॉर्म है, गेंदबाजी से भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। एस अली सैयद ये जो रहेंगे ये आपको ओपन करते हुए भी दिख सकते हैं भाई, वन डाउन भी आ सकते हैं, सेकंड डाउन भी आ सकते हैं, ठीक है। मैं एक चीज़ आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ में बोल दूँ, बैटिंग ऑर्डर कभी भी सेम मान के मत चलना किसी भी टी टेन मैच में, हर मैच में ऑलमोस्ट आपको चेंज होता हुआ दिखेगा, ठीक है। लेकिन प्लेयर इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है ना वो ये मान के चलो कि सेकंड या थर्ड डाउन से नीचे तो बैटिंग करने जाएंगे नहीं, ऊपर ही भाई इधर उधर उनका बैटिंग ऑर्डर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसी केस में आपको एस अली सैयद को टीम में पिक करना है, गेंदबाजी में प्रॉपर दो ओवर मिलेंगे, जो करंट फॉर्म है वो भी काफ़ी तगड़ी है, ठीक है। विकेट्स भी निकाले प्लस बल्ले के साथ में भी बढ़िया रन सब तक करके दिए हैं। उसके बाद में रहमानी रहेंगे एन इकबाल। एन इकबाल ने एक मैच में ओपनिंग भी करी थी भाई, और लास्ट मैच की बात करूँ तो इनको काफ़ी नीचे टीम ने बैटिंग भी करवाई थी। देखो लास्ट मैच जो इन्होंने खेला था ना, यानी कि एचयूडी की टीम जो लास्ट मैच खेलेगी इस वीडियो के बाद, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने भैया फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन बैटिंग करी थी, लेकिन जस्ट उससे पहले वाले मैच में इन्होंने ओपनिंग भी करी थी। अब आप लोग खुद देख लो एक चीज़ कि ओपन करने वाला प्लेयर किसी मैच में नेक्स्ट ही मैच में वो भैया फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन पे बैटिंग करने जा रहा है, तो भैया टी टेन वालों का कुछ नहीं कह सकते, ध्यान में रखना, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट जरूर है क्योंकि दो ओवर की गेंदबाजी भी आपको इनकी साइड से मिल जाएगी। परफॉर्मेंस की बात करें, एक विकेट इन्होंने भैया जो सेकंड लास्ट मैच था उसमें लिया था, लास्ट मैच में 26 रन की पारी भी थी, बट विकेट इनको एक भी नहीं मिला, कंप्लीट अपने दो ओवर की गेंदबाजी करवाई थी। उसके बाद में जड हुसैन रहेंगे, ये उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है, फिर भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि क्या पता किस मैच में कौन प्लेयर चमक जाए। एक मैच में तीन विकेट भी निकाल चुके भाई, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद में नीचे उतनी कुछ खास ऑप्शन आपको नहीं मिलेगी। बॉलिंग डिपार्टमेंट के अंदर आओगे, सबसे पहले ए हुसैन, देखो विकेट मिले ना मिले, लेकिन दो ओवर शायद इसके आपको कंप्लीट होते हुए जरूर दिखेंगे। एफ मोमांड के साथ में जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एस अब्दुल हक, बहुत भरोसा किया लेकिन बंदे की फॉर्म साथ नहीं दे रही है। उसके बाद में एम जफर किसी मैच में खेलते, किसी मैच में टीम इनको बाहर कर रही है भाई, समझ से बाहर है। लेकिन जो दो मैच ये खेले, दोनों मैचेज में अगर टोटल मिला के बात करूंगा तो ये सिर्फ एक ही विकेट ले पाई, लेकिन जो मैच खेले उसमें इन्होंने अपने दो ओवर कंप्लीट करे थे। तो भाई लेना चाहो ले सकते हो, चॉइस आपकी रहेगी। उसके बाद में गदारिया का भी यही सीन है कि एक मैच खेलते एक मैच में जो है टीम इनको भाई बाहर कर देती है, तो वो चीज़ थोड़ी सी समझ से परे जा रही है। नीचे आओगे यहाँ पे शंकर की ऑप्शन है, इनके बारे में अभी कुछ भाई अपडेट मैं आपको दे नहीं सकता। तो सबसे पहली ऑप्शन ए हुसैन की रहेगी, इनके साथ में चलेंगे। अब अपनी टीम में नौ प्लेयर आ चुके हैं। एफ मोमेंट आपके लिए दूसरी बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं। अगर यहाँ पे जफर खेलेंगे भाई दो ओवर कंप्लीट करने के पूरे पूरे चांसेस बनेंगे, फिर आप लोग अपनी टीम में रखना चाहो रख सकते हो। फिलहाल आएंगे बैटिंग सेक्शन के अंदर, यहाँ से आपको बता दूं यू चौधरी जो कि ओपनिंग करने वाले प्लेयर है, थोड़ा सा प्लस पॉइंट रहेगा क्योंकि गेंदबाजी का तो कुछ श्योर है नहीं कि भाई कौन कितने ओवर करके जाए, लेकिन टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करने वाले प्लेयर का कम से कम इतना तो है कि वो आपको ऊपर बैटिंग करता हुआ तो ज़रूर दिखेगा। रन्स करे ना करे एक अलग चीज़ है, एटलीस्ट बैटिंग तो आई जाएगी, ठीक है। उसके बाद में विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में फिलहाल मैं कोरंगा के साथ में जाऊंगा क्योंकि ये भी आपको सेकंड या फिर थर्ड डाउन से नीचे तो बैटिंग करता हुआ दिखेगा नहीं, ऊपर ही बैटिंग करने आएगा। किस सिचुएशन में बैटिंग आएगी वो डिपेंड करता है मैच की सिचुएशन के ऊपर। फिलहाल देखोगे मेरे ग्यारह प्लेयर की टीम क्रिएट हो चुकी है, ये ग्यारह जो वो प्लेयर है जो कि आपको इस मैच के सबसे बड़े टॉप की पिक्स मिलेंगे, ठीक है। अब इनके अलावा अगर मान लीजिए दोनों टीम्स के लाइनअप्स में कोई चेंजेस होंगे, इनमें से कोई प्लेयर नहीं खेलेगा, कोई अदर प्लेयर खेलेगा, उसके स्टैट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। उसके बारे में आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा कि आपको किसी प्लेयर को टीम में रखना है या फिर नहीं रखना। इसके लिए आपका टेलीग्राम से जुड़ना भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के स्टार्टिंग में बोला कि टेलीग्राम ज्वाइन करके रखना। comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, फटाफट जाइए और भाई ज्वाइन जरूर कर लीजिए। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बता दूँ, देखो ईमानदारी के साथ में अगर बताऊँ ना एस अली सैयद है, यहाँ से एन इकबाल है, टी जुआक है, रहमानी है और यहाँ से भैया एस अहमद। ये मान के चलो सबसे बेस्ट ऑप्शन है भाई कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी की, ठीक है। फिर से बता दूं, एस अली सैयद रहेंगे, रहमानी रहेंगे, एस अहमद रहेंगे, एन इकबाल और यहाँ पे टी जुआक। ये जो पांच प्लेयर के ऊपर मैंने टिक मार्क कर दिया ना, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की इस मैच की। अगर मैं बात करूँ थोड़ा सा सेफ खेलोगे तब, देखो परफॉर्मेंस करने तो एक मैच में तो भाई जुआक ने भी तिरानवे रन की पारी खेली है, हो सकता है बल्लेबाज भी किसी मैच में बढ़िया परफॉर्म कर दे, लेकिन बल्लेबाजी का थोड़े से चांसेस कम होते हैं, क्योंकि मान लीजिए अगर पहली गेंद पे बल्लेबाज आउट होकर चलेगा ना भाई, आपके पूरे मैच में वापसी नहीं हो पाएगी। और अगर आप लोग किसी ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर को as a captain vice captain try कर रहे हो तो मान के चलो अगर बल्लेबाजी में कुछ नहीं किया तो भी कोई दिक्कत नहीं भाई, क्या पता गेंदबाजी में एक ओवर में एक विकेट भी ले ले तो भाई पचास पॉइंट तो कम से कम आपको करके देगा ना, बल्लेबाज क्या करके देगा, एटलीस्ट आपको माइनस ही लगवा सकता है। तो वो चीज़ आपको थोड़ा सेफली खेलना, ऑलराउंडर सेक्शन से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक करो, बाकी डिफरेंशियली खेलना तो फिर भाई जुआक आपके पास में ऑप्शन है, कोरंगा को ट्राई कर लो, ए हुसैन को नीचे से ट्राई कर लो, वो चॉइस आपकी रहेगी। फिलहाल मैं अपनी टीम में जो कैप्टनसी में जाऊँगा वो यहाँ से आपको बता दूँ सेफली खेलेंगे अभी थोड़ा सा। यहाँ पे मैं जाऊँगा भैया एस अली सैयद के साथ में कैप्टनसी में, जुआक के साथ में जाऊँ, वाइस कैप्टनसी चॉइस आपकी है। यहाँ से आपको एस अहमद की ऑप्शन मिलेगी, एस इसके साथ में जा सकते हो, रहमानी के साथ में जा सकते हो, एन इकबाल के साथ में जा सकते हो। एक मैच में इन्होंने ओपनिंग भी करी थी, लेकिन उसे जस्ट नेक्स्ट मैच में इनको भैया फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन पे बैटिंग में रखा गया, तो वो थोड़ा सा चीज़ें भैया कंफ्यूज क्रिएट करती है, ठीक है। फिलहाल हम लोग चलेंगे आपसे भैया जुआक के साथ में, या फिर और ज़्यादा अगर आपको थोड़ा सेफली खेलना तो एस अहमद के साथ में चलो, क्योंकि ये फिर भी थोड़ा ऊपर बैटिंग करने आ सकते हैं। तो मेरा जो ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है with captain and vice captain वो आपके सामने है, ठीक है। ये फिलहाल मेरी टीम है, अगर मैं कोई भी चेंज करता हूँ ना इस टीम में, आपको टेलीग्राम पे श्योरली अपडेट करूंगा, तो उसके बाद जरूर से आप भाई आप लोग ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका टेलीग्राम से ज्वाइन करना, ठीक है। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी, सभी टी टेन मैचेस की वीडियोज़ मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।